तो दोस्तों फाइनली काफी लंबे समय के बाद भारत में काफी बड़े स्केल पर एटीएम मशीन्स मैन्युफैक्चर होने जा रही हैं। बड़ी बात यह है कि भारत में बनने वाली ये मशीनें न सिर्फ भारत में इस्तेमाल की जाएंगी बल्कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में एक्सपोर्ट भी की जाएंगी। वहीं रिपोर्ट्स का कहना है कि पहले फेज में जो मशीनें मैन्युफैक्चर होंगी सबसे पहले अमेरिका में एक्सपोर्ट की जाएंगी, उसके बाद कई यूरोपियन देशों में एक्सपोर्ट करने की पूरी संभावना है। फिलहाल भारत में ये बड़ा काम करने जा रही है अमेरिकी कंपनी Diebold Nixdorf. ये कंपनी भारत के Bengaluru में लगभग 27,000 वर्ग फुट की जमीन पर अपनी एक नई manufacturing यूनिट की स्थापना कर रही है, जहां पर इन एटीएम मशीन्स को मैन्युफैक्चर करने का काम किया जाएगा। कंपनी का कहना है कि भारत के Make India मिशन के तहत यहां पर एटीएम मशीन्स को मैन्युफैक्चर किया जाएगा और न सिर्फ इसकी जरूरत भारत को है बल्कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में लगातार इनकी डिमांड बढ़ती चली जा रही है। आपको बता दें, भारत में अभी तक जो एटीएम मशीन इस्तेमाल की जा रही है उनमें कई सारी ऐसी मशीनें हैं जिनमें चाइनीज इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स का अभी भी बहुत धड़ल्ले से इस्तेमाल किया जा रहा है। तो भारत में होने वाली इस manufacturing की मदद से न सिर्फ हमारी निर्भरता खत्म होगी बल्कि हम इन एटीएम मशीनों को बड़े स्केल पर एक्सपोर्ट भी कर पाएंगे। रिपोर्ट्स के मुताबिक कंपनी एक साल के अंदर लगभग 18,000 ऐसी एटीएम मशीनों को मैन्युफैक्चर करने का काम करेगी। और ऐसा नहीं है कि कंपनी भारत में पहली बार आ रही है, ऑलरेडी कंपनी भारत में अपना प्रोडक्शन को कर रही है। आपको बता दें, कंपनी मुंबई और हैदराबाद के अंदर अपनी यूनिट्स पर काफी लंबे समय से काम करते आ रही है। भारत में 2000 से भी ज्यादा लोग इनके साथ काम कर रहे हैं। फिलहाल इस रिपोर्ट की सबसे खास बात यह है कि भारत में मैन्युफैक्चर होने वाली ये एटीएम मशीनें 90 टू 95% मेड इन इंडिया रहने वाली हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक कंपनी का कहना है कि यहाँ पर जो भी सॉफ्टवेयर अभी इंस्टॉल किए जाएंगे वो भारत के ही होंगे और A to Z 90 to 95% almost technology Bharat की ही इस्तेमाल की जाएगी। और जैसा कि हमने देखा है, भारत की यूपीआई नेटवर्क ने ऑलरेडी विश्व रिकॉर्ड बना दिया है और अब बारी है एटीएम मशीन्स की, जिसके ऊपर अब बड़ी तेजी से काम होना शुरू हो रहा है। फिलहाल भारत में बनने वाली इन मेड इन इंडिया नई एटीएम मशीनों के बारे में आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।